आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ हेलो दोस्तों, इस Question में क्या पूछा गया है? जो होता है वो Gold and Silver के Extraction के लिए ही यूज किया जाता है ठीक है गाईज, जिसमें क्या होता है? AU के साथ Sodium Cyanide या फिर Potassium Cyanide यूज करके हम और इसमें O2 plus Water मिलाकर और इसकी reaction करवाते हैं जो कि किसकी Form में बन जाती है गाईज? NA, AU, CN की Twice, प्लस इसके कुछ Side Products होते हैं तो गाईज, जो Main Product है हमारा AU, CN की Twice की Negative 1 अगर यहाँ पर NA लेते हैं तो Negative 1 नहीं आएगा बट NA को अटा देते हैं तो वहाँ पर उपर Power Negative 1 आ जाएगी जो कि उसका Charge होता है ठीक है तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं कि जो Gold है और जो Silver है वो इस Type के Complexes बनाते हैं जो पहले हमारे One और Two Options है वो क्या हो गए? सही और अब आती है गाईज बात Copper और Jink की तो इसके अंदर जो Process होता है उसका Rule होता है कि इसके अंदर Jink Dust यूज़ करते हैं ठीक है गाईज और उसकी Reaction के कारण हम Jink का यह जो Complex बना हुआ है यह तो हम प्राप्त कर सकते हैं लेकिन Copper का जो यह Complex गिवन है Cu, C, N, 4, 2, Negative यह हम इसके अंदर प्राप्त मतलब नहीं कर सकते Complex इसका नहीं बनता है Sainite Process के अंदर ठीक है गाईज तो हम क्या बोल सकते हैं कि यह जो 4th number पर हमारा यह Jink given है यह भी सही है, B भी सही है और A भी सही है बट C हमारा गलत हो जाएगा तो हम यहाँ पर Answer में लिख सकते हैं गाईज A, B and D are correct ठीक है गाईज? Thank you Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज ही डाउनलोट करें डाउटनेटा यह WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8444 पर